हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में हिंदी का टेस्ट लेंगे। इस टेस्ट में काफ़ी महत्वपूर्ण 40 ऑब्जेक्टिव प्रश्न हैं जिसे हम पिछली कक्षाओं में पढ़ा चुके हैं। तो टेस्ट आप लोग बिल्कुल शुरू से लेके अंत तक दीजिएगा और 40 में से 40 सही करने का कोशिश कीजिएगा, क्योंकि ये जो 40 ऑब्जेक्टिव प्रश्न हैं ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो प्लीज़ आप लोग टेस्ट शुरू से लेके अंत तक दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन आता है तो बेल आइकन को भी दबा के ऑल पे कर लीजिएगा, ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है। ए ऑप्शन है महात्मा गांधी, बी ऑप्शन है भीमराव अंबेडकर, सी ऑप्शन है राम मनोहर लोहिया, डी ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू। तो यहाँ पे आपको बताना है कि श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है। तो श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक भीमराव अंबेडकर हैं, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ पे हुआ था, तो मध्य प्रदेश में हुआ था, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि भारत में सर्वाधिक आबादी कहाँ बसती है। ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए और ये प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछा जाता है कि भारत में सर्वाधिक आबादी कहाँ बसती है। ए ऑप्शन है महानगरों में, बी ऑप्शन है शहरों में, सी ऑप्शन है गांव में, डी ऑप्शन है गलियों में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में सर्वाधिक आबादी कहाँ बसती है, तो गांव में बसती है, इसे आपको याद रखना है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न, तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि अंबेडकर के अनुसार भाईचारे का वास्तविक रूप कैसी होनी चाहिए। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है तीन नंबर। यहाँ पे आपको बताना है कि अंबेडकर के अनुसार भाईचारे का वास्तविक रूप कैसी होनी चाहिए। ए ऑप्शन है शहद की तरह, बी ऑप्शन है दूध पानी के मिश्रण की तरह, सी ऑप्शन है शक्कर पानी के मिश्रण की तरह, डी ऑप्शन है इनमें से सभी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि अंबेडकर के अनुसार भाईचारे का वास्तविक रूप कैसी होनी चाहिए, तो दूध पानी के मिश्रण की तरह होना चाहिए, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि निर्लज अपराधी किसे कहा गया है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछा जाता है कि निर्लज अपराधी किसे कहा गया है। ए ऑप्शन है नाखून को, बी ऑप्शन है चोर को, सी ऑप्शन है डाकू को, डी ऑप्शन है बदमाश को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निर्लज अपराधी किसे कहा गया है, तो निर्लज अपराधी नाखून को कहा गया है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण 40 ऑब्जेक्टिव प्रश्न है जो आपके बोर्ड परीक्षा के लिए काफी महत्वपूर्ण है, तो प्लीज आप लोग टेस्ट शुरू से लेके अंत तक दीजिएगा और लास्ट में हमें जरूर बताइएगा कि आपका 40 प्रश्नों में से कितना सही हुआ। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पांच नंबर। पांच नंबर प्रश्न है कि भारत में जाति प्रथा का मुख्य कारण क्या है। पांच नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में जाति प्रथा का मुख्य कारण क्या है। ए ऑप्शन है गरीबी, बी ऑप्शन है अमीरी, सी ऑप्शन है बेरोजगारी, डी ऑप्शन है रोजगार। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में जाति प्रथा का मुख्य कारण क्या है, तो भारत में जाति प्रथा का मुख्य कारण बेरोजगारी है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छह नंबर। छह नंबर प्रश्न है कि सच्चा भारत कहाँ बसता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बहुत बार पूछा गया है कि सच्चा भारत कहाँ बसता है। ए ऑप्शन है शहरों में, बी ऑप्शन है महानगरों में, सी ऑप्शन है गांवों में, डी ऑप्शन है सरायों में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सच्चा भारत कहाँ बसता है, तो सच्चा भारत गांव में बसता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते थे। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते थे। ए ऑप्शन है गौड़ देश के लोग, बी ऑप्शन है कैकेय देश के लोग, सी ऑप्शन है वाहिक देश के लोग, डी ऑप्शन है गंधार के लोग। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते थे, तो गौड़ देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते थे, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि जाति प्रथा क्या निर्धारित करता है। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि जाति प्रथा क्या निर्धारित करता है। ए ऑप्शन है पेशा, बी ऑप्शन है दिनचर्या, सी ऑप्शन है व्यापार, डी ऑप्शन है कुछ नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जाति प्रथा क्या निर्धारित करता है, तो जाति प्रथा पेशा को निर्धारित करता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो प्लीज आप लोग टेस्ट शुरू से लेके अंत तक दीजिएगा और लास्ट में हमें जरूर बताइएगा कि आपका कितना सही हुआ। ये देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि दारिस क्या है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि दारिस क्या है। ए ऑप्शन है सोने के सिक्के, बी ऑप्शन है चांदी के सिक्के, सी ऑप्शन है पीतल के सिक्के, डी ऑप्शन है लोहे के सिक्के। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दारिस क्या है, तो दारिस एक सोने के सिक्के हैं, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर।
दस नंबर प्रश्न है कि दूसरों के इशारों पर भटकने वाले लोगों को क्या कहते हैं? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि दूसरों के इशारों पर भटकने वाले लोगों को क्या कहते हैं। ए ऑप्शन है भले लोग, बी ऑप्शन है मूढ़ लोग, सी ऑप्शन है ज्ञानी लोग, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दूसरों के इशारों पर भटकने वाले लोग को क्या कहते हैं, तो मूढ़ लोग कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर ग्यारह नंबर प्रश्न है कि जाति प्रथा का सबसे बड़ा दोष क्या है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि जाति प्रथा का सबसे बड़ा दोष क्या है। ए ऑप्शन है लिंग निर्धारित करना, बी ऑप्शन है पेशे का निर्धारित करना, सी ऑप्शन है संस्कार का निर्धारित करना, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जाति प्रथा का सबसे बड़ा दोष क्या है, तो जाति प्रथा का सबसे बड़ा दोष पेशे का निर्धारित करना है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि मैक्स मूलर ने कंठ और केन उपनिषद का अनुवाद किस भाषा में किया? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है बारह नंबर। यहाँ पे आपको बताना है कि मैक्स मूलर ने कंठ और केन उपनिषद का अनुवाद किस भाषा में किया। ए ऑप्शन है लैटिन भाषा में, बी ऑप्शन है हिंदी भाषा में, सी ऑप्शन है संस्कृत भाषा में, डी ऑप्शन है जर्मन भाषा में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मैक्स मूलर ने कंठ और केन उपनिषद का अनुवाद किस भाषा में किया, तो जर्मन भाषा में किया, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि प्राचीन मानव का प्रमुख अस्त्र शस्त्र था। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि प्राचीन मानव का प्रमुख अस्त्र शस्त्र क्या था। ए ऑप्शन है दांत, बी ऑप्शन है नाखून, सी ऑप्शन है पैर, डी ऑप्शन है पत्थर के औजार। तो यहाँ पे आपको बताना है कि प्राचीन मानव का प्रमुख अस्त्र शस्त्र क्या था, तो नाखून था, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि भारतीय संविधान किसने लिखा? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये भी प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बहुत बार पूछा गया है कि भारतीय संविधान किसने लिखा। ए ऑप्शन है महात्मा गांधी ने, बी ऑप्शन है भीमराव अंबेडकर ने, सी ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू ने, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारतीय संविधान किसने लिखा, तो भारतीय संविधान भीमराव अंबेडकर ने लिखा, इसे आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि मुंडा किस देश की जाति है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि मुंडा किस देश की जाति है। ए ऑप्शन है चीन की, बी ऑप्शन है भारत की, सी ऑप्शन है मंगोल की, डी ऑप्शन है मुल्तान की। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मुंडा किस देश की जाति है, तो मुंडा भारत की जाति है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो प्लीज आप लोग टेस्ट शुरू से लेके अंत तक दीजिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, यह प्रश्न लेखक से किसने पूछा। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और यह भी प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बहुत बार पूछा गया है कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, यह प्रश्न लेखक से किसने पूछा। ए ऑप्शन है पत्नी ने, बी ऑप्शन है बेटे ने, सी ऑप्शन है बेटी ने, डी ऑप्शन है भाई ने। तो यहाँ पे आपको बताना है कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, यह प्रश्न लेखक से किसने पूछा, तो बेटी ने पूछा, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि बीस के दांत के मुख्य पात्र कौन है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि बीस के दांत के मुख्य पात्र कौन है। ए ऑप्शन है सेन साहब, बी ऑप्शन है खोखा, सी ऑप्शन है मदन, डी ऑप्शन है गिरधर। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बीस के दांत के मुख्य पात्र कौन है, तो बीस के दांत के मुख्य पात्र खोखा है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और खोखा का दूसरा नाम कासू है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है कि प्लेटो और कांट थे। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि प्लेटो और कांट क्या थे। ए ऑप्शन है वीर, बी ऑप्शन है महान दार्शनिक, सी ऑप्शन है नाविक, डी ऑप्शन है सैनिक। तो यहाँ पे आपको बताना है कि प्लेटो और कांट थे, तो प्लेटो और कांट क्या थे, तो ये एक महान दार्शनिक थे, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि हिरोशिमा कहाँ स्थित है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि हिरोशिमा कहाँ स्थित है। ए ऑप्शन है चीन में, बी ऑप्शन है जर्मनी में, सी ऑप्शन है नेपाल में, डी ऑप्शन है जापान में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि हिरोशिमा कहाँ स्थित है, तो हिरोशिमा जापान में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और हिरोशिमा पर ही परमाणु बम गिराया गया था, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि कासू किसका पुत्र था। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि कासू किसका पुत्र था। ए ऑप्शन है सेन साहब का, बी ऑप्शन है ड्राइवर का, सी ऑप्शन है पड़ोसन का, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कासू किसका पुत्र था, तो जो कासू था ये सेन साहब का पुत्र था, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 21 नंबर। 21 नंबर प्रश्न है कि दधीची के हड्डी से क्या बना था। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि दधीची की हड्डी से क्या बना था। ए ऑप्शन है तलवार, बी ऑप्शन है त्रिशूल, सी ऑप्शन है इंद्र का वज्र, डी ऑप्शन है कुछ भी नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दधीची की हड्डी से क्या बना था। तो दधीची की हड्डी से इंद्र का वज्र बना था, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 22 नंबर। 22 नंबर प्रश्न है कि सबसे प्राचीनतम भाषा कौन सी है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि सबसे प्राचीनतम भाषा कौन सी है। ए ऑप्शन है हिंदी, बी ऑप्शन है संस्कृत, सी ऑप्शन है अंग्रेजी, डी ऑप्शन है उर्दू। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सबसे प्राचीनतम भाषा कौन सी है। तो सबसे प्राचीनतम भाषा संस्कृत है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो प्लीज आप लोग टेस्ट शुरू से लेके अंत तक दीजिएगा और लास्ट में हमें जरूर बताइएगा कि आपका 40 प्रश्नों में से कितना सही हुआ। ये देखते हैं अगला प्रश्न 23 नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि खोखा के दांत किसने तोड़ डाले। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि खोखा के दांत किसने तोड़ डाले। ए ऑप्शन है कासू ने, बी ऑप्शन है मदन ने, सी ऑप्शन है सेन साहब ने, डी ऑप्शन है गिरधरलाल ने। तो यहाँ पे आपको बताना है कि खोखा के दांत किसने तोड़ डाले, तो मदन ने तोड़ डाले, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है कि द्विवेदी जी ने निर्लज अपराधी किसे कहा है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि द्विवेदी जी ने निर्लज अपराधी किसे कहा है। ए ऑप्शन है चोर को, बी ऑप्शन है डकैत को, सी ऑप्शन है नाखून को, डी ऑप्शन है सिपाही को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि द्विवेदी जी ने निर्लज अपराधी किसे कहा है, तो नाखून को कहा है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर प्रश्न है कि हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछा जाता है कि हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है। ए ऑप्शन है ब्राह्मी लिपि में, बी ऑप्शन है देवनागरी लिपि में, सी ऑप्शन है रोमन लिपि में, डी ऑप्शन है गुरुमुखी लिपि में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है। तो जो हिंदी होती है ये देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छब्बीस नंबर। छब्बीस नंबर प्रश्न है कि सेन साहब की नई मोटर कार कितने की थी। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बहुत बार पूछा गया है कि सेन साहब की नई मोटर कार कितने की थी। ए ऑप्शन है साढ़े आठ हजार की, बी ऑप्शन है आठ हजार की, सी ऑप्शन है साढ़े सात हजार की, डी ऑप्शन है यहाँ पे छह हजार की। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सेन साहब की नई मोटर कार कितने की थी, तो साढ़े सात हजार की थी, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी को किस पे गर्व है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी को किस पे गर्व है। ए ऑप्शन है भारतीय परंपराओं पर, बी ऑप्शन है भारतीय सैनिकों पर, सी ऑप्शन है भारतीय लोक नृत्यों पर, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी को किस पे गर्व है। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी को भारतीय परंपराओं पर गर्व है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि नागरी लिपि के आरंभिक लेख कहां से मिलते हैं? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि नागरी लिपि के आरंभिक लेख यानी शुरुआती लेख कहां से मिलते हैं। ए ऑप्शन है पूर्वी भारत से, बी ऑप्शन है पश्चिमी भारत से, सी ऑप्शन है दक्षिणी भारत से, डी ऑप्शन है उत्तरी भारत से। तो यहाँ पे आपको बताना है कि नागरी लिपि के आरंभिक लेख कहां से मिलते हैं, तो दक्षिणी भारत से मिलते हैं, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि सेन साहब की मोटर कार किस रंग की थी? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि सेन साहब की मोटर कार किस रंग की थी। ए ऑप्शन है लाल, बी ऑप्शन है सफेद, सी ऑप्शन है काला, डी ऑप्शन है नीला। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सेन साहब की मोटर कार किस रंग की थी, तो सेन साहब की मोटर कार काले रंग की थी, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तीस नंबर। तीस नंबर प्रश्न है कि हम बार बार नाखून क्यों काटते हैं? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि हम बार बार नाखून क्यों काटते हैं। ए ऑप्शन है बर्बरता छुपाने हेतु, बी ऑप्शन है सुंदरता हेतु, सी ऑप्शन है आदतन, डी ऑप्शन है मजबूरी में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि हम बार बार नाखून क्यों काटते हैं, तो बर्बरता समापन हेतु हम बार बार नाखून काटते हैं, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो प्लीज आप लोग टेस्ट शुरू से लेके अंत तक दीजिएगा और इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के जरूर याद कर लीजिएगा और लास्ट में हमें जरूर बताइएगा कि आपका 40 प्रश्नों में से कितना सही हुआ। ये देखते हैं अगला प्रश्न 31 नंबर। 31 नंबर प्रश्न है कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य कहाँ के राजा थे? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य कहाँ के राजा थे। ए ऑप्शन है विदर्भ के, बी ऑप्शन है मिथिला के, सी ऑप्शन है पटना के, डी ऑप्शन है उड़ीसा के। तो यहाँ पे आपको बताना है कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य कहाँ के राजा थे, तो ये पटना के राजा थे, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बत्तीस नंबर। बत्तीस नंबर प्रश्न है कि मदन और कासू के बीच झगड़े का क्या कारण था? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि मदन और कासू के बीच झगड़े का क्या कारण था। ए ऑप्शन है पहलवानी, बी ऑप्शन है ईर्ष्या, सी ऑप्शन है लट्टू खेलने की ललक, डी ऑप्शन है साइकिल की सवारी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मदन और कासू के बीच झगड़े का क्या कारण था, तो लट्टू खेलने की ललक थी, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर प्रश्न है कि बेतमा कहाँ स्थित है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि बेतमा कहाँ स्थित है। ए ऑप्शन है पटना के पास, बी ऑप्शन है इंदौर के पास, सी ऑप्शन है पुणे के पास, डी ऑप्शन है इलाहाबाद के पास। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बेतमा कहाँ स्थित है, तो बेतमा इंदौर के पास स्थित है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौंतीस नंबर। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि उत्तर भारत के नागरी लिपि को किस लिपि के नाम से जाना जाता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि उत्तर भारत के नागरी लिपि को किस नाम से जाना जाता है। ए ऑप्शन है देवनागरी लिपि के नाम से, बी ऑप्शन है सिद्धम लिपि के नाम से, डी ऑप्शन है दोनों के नाम से, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि उत्तर भारत के नागरी लिपि को किस लिपि के नाम से जाना जाता है, तो देवनागरी लिपि के नाम से जाना जाता है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पैंतीस नंबर। पैंतीस नंबर प्रश्न है कि सोफर का अर्थ क्या होता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि सोफर का अर्थ क्या होता है। ए ऑप्शन है सभ्यता, बी ऑप्शन है संबंध, सी ऑप्शन है निर्देशक, डी ऑप्शन है ड्राइवर। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सोफर का अर्थ क्या होता है, तो सोफर का अर्थ ड्राइवर होता है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छत्तीस नंबर। छत्तीस नंबर प्रश्न है कि सिद्धम क्या है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि सिद्धम क्या है। ए ऑप्शन है मंत्र, बी ऑप्शन है सिद्ध योगी, सी ऑप्शन है साधु, डी ऑप्शन है एक प्रकार की लिपि। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सिद्धम क्या है, तो सिद्धम एक प्रकार की लिपि है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सैंतीस नंबर। सैंतीस नंबर प्रश्न है कि टकसाल का संबंध है। यहाँ पे आपको बताना है कि टकसाल का संबंध किससे है। ए ऑप्शन है सिक्कों से, बी ऑप्शन है अभिलेखों से, सी ऑप्शन है लिपि से, डी ऑप्शन है अनाज से। तो यहाँ पे आपको बताना है कि टकसाल का संबंध है, तो टकसाल का संबंध किससे है, तो सिक्कों से है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अड़तीस नंबर। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि मदन अक्सर किसके हाथों से पीटता था। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि मदन अक्सर किसके हाथों से पीटता था। ए ऑप्शन है माता के हाथों से, बी ऑप्शन है सेन साहब के हाथों से, सी ऑप्शन है खोखा के हाथों से, डी ऑप्शन है पिता के हाथों से। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मदन अक्सर किसके हाथों से पिटता था, तो अपने पिता के हाथों से पिटता था, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनतालीस नंबर। उनतालीस नंबर प्रश्न है कि नागरी लिपि कब एक सर्वदेशिक लिपि थी। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि नागरी लिपि कब एक सर्वदेशिक लिपि थी। ए ऑप्शन है पंद्रहवीं सदी में, बी ऑप्शन है सोलहवीं सदी में, सी ऑप्शन है आठवीं से ग्यारहवीं सदी में, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि नागरी लिपि कब एक सार्वदेशिक लिपि थी, तो आठवीं से ग्यारहवीं सदी तक जो नागरी लिपि थी ये एक सार्वदेशिक लिपि थी, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अंतिम प्रश्न चालीस नंबर। चालीस नंबर प्रश्न है कि मैक्स मूलर कहाँ के रहने वाले थे। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि मैक्स मूलर कहाँ के रहने वाले थे। ए ऑप्शन है भारत के, बी ऑप्शन है पाकिस्तान के, सी ऑप्शन है जर्मनी के, डी ऑप्शन है अमेरिका के। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मैक्स मूलर कहाँ के रहने वाले थे, तो मैक्स मूलर जर्मनी के रहने वाले थे, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग 40 प्रश्नों का टेस्ट दे चुके हैं, तो अब आप हमें बता दीजिए कि आपका 40 प्रश्नों में से कितना सही हुआ है, और इसमें से जो भी प्रश्न आपको आपका सही नहीं हुआ है तो प्लीज आप लोग क्या कीजिएगा कि उसे नोटबुक पे लिख के जरूर याद कर लीजिएगा। और ये रहा आपके लिए होमवर्क प्रश्न, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि अंग्रेजी किस लिपि में लिखी जाती है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि अंग्रेजी किस लिपि में लिखी जाती है। ए ऑप्शन है ब्राह्मी लिपि में, बी ऑप्शन है देवनागरी लिपि में, सी ऑप्शन है रोमन लिपि में, डी ऑप्शन है गुरुमुखी लिपि में। तो इसमें से जो भी ऑप्शन आपको सही लगे वो आप हमें क्या कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। आपके कमेंट का हम जरूर रिप्लाई देंगे। वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा, ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। Thank you for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.